भारतिय जनता पार्टी को अगर किसी पार्टी से समस्या है तो सबसे ज़ादा आम आदमी पार्टी से है जितने मुकदमे आम आदमी पार्टी के विधायकों पे हुए आम आदमी पार्टी के मंत्रियों पे हुए और जिस तरीके से अब आम आदमी पार्टी के मुक्खे मंत्री अरविंद केजरिवाल जी को गिरफतार करने की तैयारी है साफ है कि अगर भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री जी को किसी से डर है सत्ता का तो वो अरविंद केजरिवाल है और वो चाहते हैं किसी तरीके से दिल्ली की सत्ता से अरविंद केजरिवाल को हटाया जाए इलेक्शन लड़के देख लिए तीन-तीन चुनाव के अंदर भारतिय जनता पार्टी हार चुकी है MCD हार चुकी है अवे बाद जान चुके हैं कि अगर अरविंद केजरिवाल को सत्ता से हटाना है तो चुनाव लड़के तो भारतिय जनता पार्टी नहीं हरा सकती अरविंद केजरिवाल को शड़ेंत्र करके सत्ता से हटाया जा सकता है और आम आदमी पार्टी के विधायकों ने एक-एक करके लगबग सबने एक बात अरविंद केजरिवाल जी को कही कि अक्सर ये होता है कि अरविंद केजरिवाल जी के उपर और अलग-अलग तरीके से दबाव बनाके उनके ओपर एक प्रेशर बनाया जाता है कि अब तो अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफ्तार कर लिया अब दिल्ली की सत्ता कैसे चलेगी अब तो मुख्य मंत्री जी को इस्तीफा देना पड़ेगा एक-एक विधायक ने अर्विंद जी को हाद जोड़ के कहा है कि भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री तो चाहते हैं कि आप इस्तीफा दो और आपकी सत्ता ली जाए कुछ भी हो जाए चाहे जमीन से चले चाहे आस्मान से चले चाहे पाताल से चले चाहे जेल से चले चाहे पुलिस कस्टडी से चले चाहे जुडिशल कस्टडी से चले अर्विंद केजरिवाल ही दिल्ली की सरकार चलाएंगे क्योंकि मेंडेट अर्विंद केजरिवाल जी का है हम लोगों ने गली गली जाके वोट अरविंद केजरिवाल जी के लिए मांगा है मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल जी बने सरकार अरविंद केजरिवाल जी सलाए ये मेंडेट ये आशिरवाद दिल्ली की जनता ने सिर्फ और सिर्फ श्री अर्विंद केजरिवाल जी को दिया है और इस मेंडेट के साथ खिलवार करना या धोका देने का हक जो है किसी को नहीं है मेरी कई लोगों से बात हुई Constitutional Experts से भी बात हुई आज तक के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को आप एक ट्राइल के बहाने जेल में डाल दें कानून के अंदर और सम्विधान के अंदर ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि दिल्ली के या किसी भी राज्य की जनता का जो अधिकार है जो उनकी fundamental right है right to vote right to elect right to elect a government पॉपुलर चीफ मिनिस्टर इसको आप चैलेंज कर सके यह अधिकार जनता का है किसी सम्विधान की धारा में इस अधिकार के उपर कोई ऐसा अंकुष नहीं है कि मुख्यमंत्री जी को अगर ट्राइल के बहाने जेल में रखा जाए तो आप उनको इस्तीफा दिल्वाएं इसलिए हम सब लोगों ने मुख्यमंत्री जी से करबद निवेदन किया है कि जैसे भी हो अफसर आएंगे जेल में हम कैबिनेट कुलीक से हम लोग बहुत खुश रहेंगे अर्विन जी जब बुलाएंगे हम लोग जाएंगे और मुझे लगता है जैसा महौल है बहुत जल और मुख्यमंत्री जी से मजल में तो सकता हातिसी ज्रवच तुमें मैं नंबर 1 में हूं से लिए तुमोर से में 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 हो लोग में कर एक साथ केबिलेट की मीटिंग करेंगे का लिए फैसला करेंगे ISA कि मुख्यमंत्री लेको बाहर जो है कार्यानवित करेंगे दिल्ली के लोगों के काम मुख्य मंत्री जी रुकने नहीं देंगे मैं अब आतिशी जी से कहूंगा वो बताएं आज अर्विंद केजरिवाल जी के साथ आम आदमी पार्टी के विधायक दल की मीटिंग हुई और सभी विधायकों न अर्विंद केजरिवाल जी को दिल्ली की जंता की राय बताई है हम सब ने उनको बताया कि हम जिस गली में जाते हैं जिस पार्क में जाते हैं जिस कॉलनी में जाते हैं जिस और डबल्यूए से मिलने जाते हैं आज सब के जबान पे सिर्फ एक चीज है कि मोधी सरकार ने अ आम आदमी पार्टी के साथ अती कर दी है सब यह कह रहे हैं कि बार बार अगर केस होता है अगर अरेस्ट होता है तो आम आदमी पार्टी वालों का ही होता है पहले विधायकों को अरेस्ट कर रहे थे फिर मंत्रियों को अरेस्ट करने लग गए फिर हमारे सांसदों को अर्विंद केजरिवाल जी को भी जेल भेजने की धमकियां दे रहे हैं लेकिन आज दिल्ली की जनता देख रही है दिल्ली की जनता देख रही है कि वो एक आदमी जो दिन रात उनके लिए काम करता है उसके साथ अतिवाद हो रहा है तो सभी विधायकों ने अर्विंद केज सबने आगरे किया है कि वो अपना इस्तीफा ना दे. क्युंकि आखिर कर लोगों ने वोट किसी विधायक को नहीं दिया, किसी पार्टी को नहीं दिया. दिल्ली के लोगों ने अपना वोट, अपना मैंडेट अर्विंद केजरीवाल को दिया है. और किसी जूटे शड्यंत्र से हम दिल्ली की जनता का ये भरोसा नहीं छूटने देंगे चाहे कितने दिन भी मोदी सरकार अर्विन केजरीवाल जी को जेल में रखने की कोशिश करे दिल्ली की लोगों ने उनको मुख्यमंत्री चुना है वो जेल से ही दिल्ली के लोगों के मुख्यमंत्री रहेंगे हमने ये भी डिसकस किया कि हम कोट जाएंगे और कोट से परमिशन लेंगे कि कैबिनेट की मीटिंग्स जेल के अंदर हो सके जरूरत होगी तो सारे अफसर जाएंगे वहाँ पर जरूरत होगी तो हम वहां पर कैबिनेट की मीटिंग की फाइल लेके जाने की पर्मिशन कोट से लेंगे, दिल्ली की सरकार जेल से चलाएंगे, अर्विंद केजरीवाल, और जेल से भी दिल्ली की जनता के कामों को रुकने नहीं देंगे, ये सारी बात होने के बाद, मुख् मंतरी पंजाब के विधायकों से भी चर्चा करेंगे, देश भर में जो आम आदमी पार्टी का संगठन है, उससे चर्चा करेंगे, और विचार करेंगे इस प्रस्ताव पर जो दिल्ली के विधायकों ने दिया, एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग इस प मनी ट्रेल के दौरान, मननिय न्यायधीस जी ने, जब जब E.D. से मनी ट्रेल के बारे में पूछा, बार बार पूछा, पैसा कहां आया, मनी शिशोदिया जी के पास पैसा कैसे आया, मनी शिशोदिया जी के यहां क्या मिला, मनी ट्रेल का क्या एविडेंस है, जो गवाही तुम दिखा रहे हो वो तो आरोपियों की गवाई है वो दो मिनट भी ट्राइल में नहीं टिकेगी सब पत्रकारों ने और पूरी देश की जन्ता ने वो ट्राइल सुनी है अकबारों के माध्यम से पड़ी है एक भी मनी ट्रेल के सवाल का जवाब एडी के वकील सुप्रीम कोट को नहीं दे पाए ये मैटर ओफ रिकॉर्ड है ये दर्ज है इतियास में मगर उसके बावजूद जिस तरीके से मनीज जी की बेल डिनाय हुए है ये बहुत दुरभग्य पूर है और हमको इसका बहुत खे बात ये है कि क्या जेल से चलेगी दिली सरकार सौरवभारदवाज को आपने दिली सरकार में मंत्री सुना होगा आपने आतिशी को सुना होगा हम कोट जाएंगे और इस बारे में परमिशन लेंगे सौरभार दवाज कहते हैं हो सकता है मेरी जेल नेमबर वन हो आतिशी की दो हो या मुख्यमंत्री की कोई और हो और फिर हम वहाँ पर जब भी कैबिनेट मीटिंग होगी हम जो है मीटिंग कर लिया करेंगे अधिकारियों को बुला लिया करेंगे सुनते हैं आगे और मुझे नहीं लगता कि समविधान के अंदर इसकी कोई दिक्कत है और आतिशी जी ने जैसे बोला अगर जरूरत पड़ेगी तो जैसे मनिश शोदिया जी को जरूरत पड़ती है कई बार वो अपने MLA फंड वगरे की जो फाइले हैं उनको साइन करके बेजते हैं इसी तर तो सुना आपने और ये बहुत बड़ी खबर है क्या जेल से चलेगी दिली सरकार सौरभादवाज की प्रेस कॉंफरेंस को आपने ध्यान से सुना होगा आतिशी की प्रेस कॉंफरेंस को आपने ध्यान से सुना होगा वो बड़ी बात ये कहते नजर आए कि हम कोड कास के लिए फंड के लिए इजाज़त लेते हैं हम भी लिया करेंगे तो जेल के अंदर हम मोर्चा संभालेंगे और जेल के बाहर हमारे वधायक मोर्चा संभालेंगे क्या होने वाला है दिल्ली में अपने आप में ये बड़ा प्रश्न है और क्या सच में जेल से चलेगी सरक ये एक बड़ा सवाल है आजू